आप सबी ने अपने जीवन में ब्लेड का इस्तमाल तो क्या ही होगा और सेविंग के दोरन या हेर कटिंग के दोरन इसका इस्तमाल एक आम बात है लेकन क्या आपने कभी सोचा है कि ब्लेड के बीच में बनाया गया आकार किस काम आता है और हमीसा ब्लेड इसी डेजाइन में क्यों बनती है नहीं तो चलिए आज हमको इस बारे में बताते हैं इस बात को पूर रूपर समझने के लिए आपको इत्यास में जाना पड़ेगा यह बात 1904 की है जब जिलेट कंपनी ने पहला ब्लेड लॉंच किया था एक दोधारी ब्लेड था जिसमें काफी पेना पन था इस ब्लेड को आप रेजर में बोल्ड के सारे फिक्स कर सकते थे यह काफी लचिला था इसलिए इसके उपर एक और सेक्षन दिया गया था जिसके वैसे आप इसे आसानी से कशकते थे वह समय यह पेटेंट से जिलेट के पास ही था और वैस डिजाइन के ब्लेड बना आसकत पक्तित साल बाद जब अच्छाल जिए प्राकाल के ब्लेड बनाना शुरू कर दिया लेकि Разor उस समय जिलेट कंपणी का अदा था इसी वैगर से सारी कंप्णी ने जिलेट की डिजाइन का ही ब्लेड बनाना कर दिये इस अजीब तरीके की डिजाइन की पीचिका कारण यही अजीब था तो ब्लेड बनाया गया वह यह 0.20 mm का था और इतना पतला होने के वज़े से अगर इसे पीच में इस आकार का डिजाइन ना दिया जाता तो हलका सावी इस्तमाल करने से तूर जगता था इसका फ् अन्यम दूर इस अन्यमत्रो के साथ अवस्तमाल का था जगता है झाल होने की जाओई से और दूर जिलीवाद साथ में इश्याद Girald